डियर स्टूडेंट्स, एक्चुअली ये वीडियो बनाने बहुत ज़रूरी था। वो डर से मेरा हाथ पैर जो है एकदम थर थर काँप रहा है। मतलब सीरियसली मैं बोलना चाहता हूँ, आप में से बहुत सारे लोग जो हैं अपने काउंसलिंग कराते हो, बहुत सारे लोगों से काउंसलिंग, अपना रैंक कार्ड जो है उसके बाद आपका टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट भेजते हो, बहुत सारे लोग बहुत सारे जन से काउंसलिंग करते हो, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, अभी कुछ नया तरीके का स्कैम उठा है कि आप लोग जो नंबर या ईमेल आईडी, जब भी कल रजिस्ट्रेशन ओपन हुआ बीस तारीख को, आप लोगों का तो सब कुछ उनके पास है, आपका डेट ऑफ बर्थ बोलो, आपका डॉक्यूमेंट्स बोलो, सब उनके पास है। तो वो क्या कर रहे हैं, वो रजिस्ट्रेशन कर, कर, कर ले रहे हैं, ठीक है, आपके नाम से खुद के phone number and email ID डाल के। ये बहुत डरने वाली बात है, बहुत ख़राब लग रहा है, बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है। मेरे एक स्टूडेंट ऐसे ही सेम चीज़ हुआ है, मुझे मैं क्या करूँगा पता नहीं, बार बार कॉल कर रहा हूँ, कोई रिस्पॉन्स भी वहाँ से नहीं आ रहा है। और दूसरी एक बात है कि दूसरा और एक बात है कि जो है इससे लाभ क्या होगा जो स्कैम कर रहा है मैं नहीं जानता हूँ, बट प्लीज़ आप लोग एक बार सतर्क रहिए। जो लोग भी रजिस्ट्रेशन कर रहे हो प्लीज़ आप लोग आपका verify email ID, email ID and जो फ़ोन नंबर आपने डाला है प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिए, मतलब किस तरीके से आपका ओटीपी बोलो बा ये सब चीज़ें बोलो वो लीक कर रहे हैं, मुझे नहीं, but this is a big cyber crime, जो है साइबर क्राइम हो रहा है wbjee के अंदर। प्रोटेक्शन नाम का तो स्टूडेंट्स का डेटा का कोई चीज़ ही नहीं है, स्टूडेंट का करियर को लेके बहुत प्रॉब्लम चल रहा है। ये बात बोलना ज़रूरी था, मैंने देखा और भी चैनल्स पे बोला गया। आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग सतर्क रहिए, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं और कुछ बोलने के वाले सिचुएशन भी नहीं हूँ, because बहुत डर लग रहा है बच्चे के करियर को लेके। जल्द से जल्द बोल बोर्ड से कांटेक्ट कीजिए। मेरा जो बच्चा है उसका नाम, number and as well as जो रजिस्टर फ़ोन नंबर है, ये सब रोल नंबर सब कुछ बोर्ड ने अभी जमा किया है। देखते हैं क्या एक्शन होता है, बट प्लीज़ आप सब लोग जो है इसके ऊपर देखिए और प्लीज़ आप सब लोग थोड़ा सतर्क रहिए इस चीज़ के ऊपर। I request you all, ठीक है, दिल से बोल रहा हूँ, थोड़ा डर भी है मेरे अंदर इस चीज़ को लेके। प्लीज़ सब लोग जो है सावधान रहिएगा।